नमस्ते, मेर जोती पनी स्वास्त सम्बंधी विडियो अरुचन, त्यो सचेतना र अध्यन को लागी बनायेको विडियो अरुओ यो विडियो अरे र आफे निदान गरनी, आफे उपचार गरनी, आफे खायर को अउसती गटाउने बड़ाउने कामचे न गरनुवाला, आफनो डॉक्टर लाई बेटे र सुजाओर सलाली नुवाला नमस्ते, आजह को यो शुल्ञ भला LDL कोलेस्टरल को भारे माचा, आमी मद्य बननाम अथो अधिकां सते र है वेक्ती अरेको रुची बाओ को LDL कोलेस्टरल जिन बैड कोलेस्टरल तब बाडार सोचनि वांचा, nधा LDL कोलेस्टरल हो न तो यो खराबो, bad cholesterol जिन LDL लाए bad चलेस्टोल वन्चम इस नौर छोलेस्टोल अन इस नौट बाद मुली किन ल्डल कोलेस्टोल वन्द यो ल्डल कोलेस्टोल वन्द रही एक चरे बिसार गवर्न अथा LDL low density lipoprotein यो cholesterol वह नहीं यो चाहिं लाइपो प्रोटीन हो यो चाहिं protein वन्द हलुका होंचा हामीले खायको cholesterol, शरीर ले बनायको cholesterol, fat शरू अनि fat शोल वल वाइटामिन शरू इस सब्वयला डुवानी गरने योड़ा कार्गो बोट हो यो ते यो चाहिं लाइपो प्रोटीन ह हमरे रगत एक्वेस चा, रग cholesterol हरू के चा तो wax ंचा तो चाहिं है हाईड्रफोबिक हुँचा, ऊचायो रगते ब्लॉर्ड में कि उन् बनायको मीसिं निराइच तो तोए रिणी डू चाहिं कार्गो बोट हरू इनह चाहिं आज आमी बिस्त्रीत रुप मां कुराया गर्चें यही LDL अर्थात लाइपो प्रोटीन को बारे मां चें आमी कुराया गर्चें एक्षित ध्यान देर एर्नु अला होगो आम्रो शोरीर मां एवड़ा फैक्ट्री सा योचे फैक्ट्री वो एला बन्चम आमी एंडोप्लास्मिक रेतिकुलम दुछा बिभाग चायो फैक्ट्री मां स्मूथ एंडोप्लास्मिक रेतिकुलम रफ एंडोप्लास्मिक रेतिकुलम मा तपहेको प्रोटीन सारू बन्चा जो सरी नंग मा चायनियो प्रोटीन कपाल मा चायनियो प्रोटीन हाला में चाहिने प्रोटीन हरु चाहिने तपाइको रॉफ एंडोप्लास्मिक रेटिकुलम मा बन्छा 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 स्मूद एंडोप्लास्मिक रेटिकुलम मा लिपीद चारू फैट चारू बन्छा स्टिरोईद चारू टेस्टिरोन हर्मोन चारू य उसाइस सेंटर बनालम अब उसा त Platz पोस्त अभिस मा नहीं जानाचा यहां पोस्त अभिस अभिस में sell यहां सो अभी पेक这样 आगयकर यहां भी काइज हवाजरों अजिकाफ एल्ड शाया qोथण जानाच अर्था लाइपो प्रोटिन अगीन बजाई स dependent 하면서 VLDL LDL SDL भनेको इन्हें लाइपो प्रोटीन हो अब एक चरी यह विचार गरनाशता आमीले खानावर्ड खायेको कोलेस्ट्रोल नहीं जो खानावर्ड आमी खानचम तो काईलो मायक्रोंज को रूपमा होंच रतेस्पासी कोलेजो मा जानच और अरको शरीर ले बनायेको फैत चरू लिपिद चरू, स्टिरोईद चरू, तो स्विन है वाइटामीन A, D, E, K यो भनेको फैस्ट्रोल वाइटामीन चरू, यो सब्वाई के होंच अब कलेजो मा जानच, अब कलेजोल ले बोद चरू बनाऊच, ड्वानी गाडी बनाऊच, कार्गो बोद चरू, तेला आमी बन अब बाटो मा उले ट्राइगलिस्ट्रोईट बाड़ दाई जानच, जब ट्राइगलिस्ट्रोईट धेराई बाड़ी शक्छा, अनि तेस्वाची तेवा VLDL अब औरको बोट मा परना तूँच, तेला बनाऊच मामी LDL, लो डेंसीटी लाइपो प्रोटीन, अब यो LDL ज चाहिएो, तीसरी ने-्ैसिटिंस बोड्यिमा तिन होलाव क्योदा चाहिएो, आमरे चुक्निवाध हर्मोन चाहिएो, स्च हर्मोन चाहिए sectoron, perogesterone, अर्को कर्टिसोल यो सब बैं हर्मोल लाइचां के गर्चा वंदा ही ले चाहिए अब कोलेश्टोल चाहिए बाड़चा अब बाड़े रहे एडचा यदी सरीरमा कोलेश्टोल अत्या दिक बो र सदुप्योग बाए न उन्ही अर्लीय नवने अब उबरेंचा अफरी के गर्चा कले अरको डुवानी गाड़ी बनोचा तेला वन्चा मामी HDL अब क्योंचा वन्दा हेरी HDL ले अब लिवर ले फेरी गरचा ते ले ले बाइल स्टमा चाहें यूज गरचा वन्दू को मतलब LDL HDL रर VLDL के रही चाहें लाइपो प्रोटीन रही चाहें तो भारली सुन्दे आउन बाचा को LDL cholesterol बड़े हो बने रिदय गात हुँचा LDL cholesterol बड़े हो बने मुटू को रोग हुँचा हो बड़ चाहें मुटू को रोग हुणना सक्छा आजमत भारला बुजाऊंचू कुन LDL ले बन्दा हेरी oxidized cholesterol oxidized cholesterol बने को केता तो भारेको रक्त नली अन्रक्त नली अत्वा दनी अरुमा संक्रम अन बायो बने त्या अब मोनुसाइड शरु जान्चा अब मोनुसाइड शरु की होंचा बन्दा के त्या चीर रफ्री राडिकल शरु उत्पन्ना होंचा अब यो फ्री राडिकल शर ले के गर्चा LDL cholesterol लाए oxidize गर देंचा साधारन भासा मां त्यार लाड़ आया दिंचा बनौनोख अक्षिडाईज कोलेस्टोल होंचा अन्छा अन्ए अक्षिडाईज कोलेस्टोल लेछाइँ अमिला मुटुक रोग हुन्ना सक्चा रिदय गात उन्ना सक्चा अन्ग बतलब कुन कोलेस्टोल ता LDL cholesterol तर अक्षि तो बेक्ति अरुला चाहिए तो बेक्ति अर्यको LDL cholesterol oxidize होना सक्छ और को बनेको ट्रांस्पाइट युक्त कुरे अरु बजार मा पाइने hydrogenated oil मा fry गरेको कुरे अरुजुन खानोंच ती कुरे अरुले तो बेको LDL लाई oxidize गरना सक्छ और oxidized cholesterol ले चाहिए मुटुको रोग गराऊना सक्छ और को बनेको high insulin सरीर मा physiological dose अर्थात चाहिने बंदा बड़ी तो बेको सरीर मा insulin उत्पन वहिरा चाहिए तेले पनी LDL लाई oxidize गरना सक्छ और को बनेको insulin resistance यह सब्बाई को अर्ले तो बाई को LDL cholesterol के उना सक्छ और oxidize उना सक्छ और यह सब्बाई बुजावनों के निमिता मोई एकदमें इंट्रेस्टिंग इवडा अद्धियन लेहा को सो रहा यह सब बाई अद्धियन को लिंक मा डिस्क्रिप्शन मा राग दिंच तो बाई पर नुवला evidence that acute insulin administration enhances LDL cholesterol susceptibility to oxidation in healthy humans अब इसको conclusion अर्म नामी एक तो में इंट्रेस्टिंग सहयो conclusion मां के लेहाजा in conclusion insulin at physiological doses is associated with increased LDL perioxydation independent of presence of hyperglycemia this result support the possibility that insulin resistance may be implicated in the genesis of early atherosclerotic lesions and or the progression of atherosclerosis through the attendant hyperinsulinemia यो अद्धियन लिक्किये देखाऊंचा बंदा खेरी शरीर मा तवला diabetes होस अथ्वा नौस अथ्वा hyperglycemia होस अथ्वा नौस येदि अत्यदिक मात्रामा तपाईको शरीर मा insulin बड़ी राज हा बने तेले तपाईको LDL लाई oxidize गरना सक्छा रशुरुवाती दिन मा लामो समय समय तपाईको शरीर मा insulin बड़ी रहो बने एल्ले चाहें रगत नली रधनी अरुला चाहें सांगुरो गरना सक्छा अथ्वा तेल्ला चाहें शारो बनाऊना सक्छा जसले गर्दा हाईपर इंसुलिनीमिया बहागो अवस्तामा तो पहलाए मुटू को रोग अथ्वा रिदय गहात हुना सक्छा और के वड़ा इंट्रेस्टिंग अध्यन चाहें यानी रहा यहली के बने आच्छा समय सबाने पढ़ने हुला रहा मुला आसास तो भाहर ले एल्डियाल कोलेस्टोल राम्रेरी आज़ा बुझने भू आज़ा को लागी एती नहीं और को वीडियो माँ फ्यारी बेटावला धन्यवाद